दोस्तों, आप लोगों का हमारे चैनल पे हार्दिक स्वागत है। सबसे पहले बात करते हैं Nifty की। जैसा कि कल के थंबनेल में ही दिया हुआ था कि एक भारी गिरावट के बाद एक उछाल आ सकती है। आखिर कल का हमने ऐसा थंबनेल क्यों दिया था, ये आप देख सकते हैं। ये जो दो दिन का दोस्तों गिरावट था ना, ये ये तो हमें लगा था ऐसा, चार्ट सब्जी बता देता है। चार्ट बताया था, चार्ट बोल रहा था कि कल एक मतलब आज के बारे में कि आज एक ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है, क्यों कल क्या हुआ था, होल डे एक रेंज में ट्रेड करवाया था, ठीक है। तो बहुत सारी चीज देखने को मिला था, एक ट्रायंगल भी बना था, ठीक है, Nifty में। तो किसी एक डायरेक्शन में तो उछाल आना फिक्स था, या अप डाउन अप साइड जाता या दोस्तों डाउन साइड जाना था उसको, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा एक क्लू और हमारे पास में क्या था, ये ये जो दोस्तों यहाँ पे रिट्रेसमेंट, ये जो एक डार्क क्लाउड का पैटर्न था, इसके इसके अकॉर्डिंग हमें सेल यहाँ नहीं करना था, हमें सेल कहाँ करना था, 17,800। तो कल दोस्तों ये तो पक्का था कि आज 17,800 Nifty को जाना, ये तो फिक्स था, ठीक है। और हुआ भी वही, मार्केट मॉर्निंग में क्या हुआ, मार्केट 148 पॉइंट के आसपास क्या हुआ, एक गैप ओपनिंग हमें दिखाया, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन था कि मॉर्निंग में हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए, तो जब मार्केट ओपन हुआ, ओपन होते ही हमने क्या किया, प्रॉफिट बुक करवा दिया। बहुत सारे स्टूडेंट का क्या था कि कल मतलब कल बहुत सारे लोग कॉल लेके गए थे, क्योंकि दिख रहा था चार्ट पे ना। देखो जब भी आपको चार्ट पे ना एक जैसा पैटर्न दिखे ना, आप समझ जाना क्या कि मार्केट डायरेक्शन इसी डायरेक्शन में जा सकता है। कल वही हुआ था, जितने भी आईटी स्टॉक है, बहुत सारे स्टॉक में कल सब में बाय पैटर्न फॉर्म थे, ठीक है। तो क्या बहुत सारे लोग अपना, बहुत सारे स्टूडेंट क्या किए थे, बाय करके गए थे। तो आज क्या हुआ, जब मार्केट ओपन हुआ रेजिस्टेंस के पास में 17,800, तो यहाँ पे एक प्रॉफिट बुकिंग जोन हमें दिखा और हमने ओपन होते प्रॉफिट बुक किया। इसके बाद अब सबसे बड़ा चैलेंज क्या था ना कि आज इंट्राडे में हमें कैसे ट्रेड करना है, चाहे वो इंडेक्स हो या दोस्तों आपका स्टॉक हो। तो देखो आप लोगों को कई बार बता चुके हैं कि 15 मिनट की स्ट्रेटजी, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो 15 मिनट की स्ट्रेटजी है, इसके अकॉर्डिंग हमने क्या बताया कि जब भी गैप अप या गैप डाउन हो, एट दैट टाइम आपको क्या करना होता है, इसी कैंडल के लो का ये आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा और इसके हाई ब्रेक करने पे आप इसको बाय करके चल सकते हैं, ठीक है, ठीक है। अब हुआ क्या, आप देख सकते हैं दोस्तों हाई ब्रेक और यहाँ से एक अच्छा अपसाइड देखने को मिला। अब यहाँ पे एक चीज बताते हैं, आपको बाय करने से आज में भी डर भी लग रहा होगा, क्योंकि क्या था ओवरऑल मार्केट का जो डेली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग क्या था दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पे एक सेलिंग पैटर्न था, ठीक है, यहाँ पे। और ये पता था कि 17,800 जाएगा तो हमें बेचना भी है, बट एक साथ में एक और हमने आपको बताया था कि यहाँ पे यदि 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे कोई रिवर्सल देगा तभी बेचना है, नहीं देगा तो बिल्कुल भी नहीं बेचना है। यही तो हमारा टेक्निकल है, ठीक है, कि पूरा प्यूरिफाई करके हमें काम करना। तो ये नहीं कि कहीं भी पैटर्न मिला कुछ भी मिला कर दो, नहीं, पूरा दोस्तों उसको प्यूरिफाई करते उसके बाद हम एक भी कोई भी ट्रेड लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको दिखाते हैं आज इंट्राडे में हमने क्या किया था। तो ट्रेंड तो पता था, ट्रेंड पॉजिटिव है, तो हमने क्या किया दोस्तों, Nifty हो या फिर बहुत सारे स्टॉक भी थे जिसमें बाय का हमने ट्रेड बनाया, जैसे नौकरी था आपका, ओपन ओपन लो थ्योरी था उसमें दोस्तों नौकरी हो गया आपका, टीसीएस हो गया, एससीएलटी टेक था, लाल पैथ लैब, बहुत सारे डॉक्टर रेड्डी जो कल हमने दिया था दोस्तों, टेक महिंद्रा, बहुत सारे स्टॉक में बाय करके एक अच्छा मुनाफा हमें देखने को मिला।
अब यहाँ पे फिलहाल Nifty की बात करते हैं तो हुआ क्या, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये थोड़ा सा चार्ट को मिनिमाइज कर दिए हैं। आप देख सकते हैं ये दोस्तों क्या था, एक यहाँ पे यहाँ पे क्या था, रेजिस्टेंस एरिया था, ठीक है। तो यहाँ पे जो बाई में थे ना, तो बाई में क्या था, यहाँ से एक आपको छोटा सा यहाँ पे रेजिस्टेंस एरिया था, ठीक है, प्रॉफिट बुकिंग। तो बाई साइड थोड़ा सा कम आपको प्रॉफिट देखने को मिलता, ठीक है, क्योंकि ओवरऑल जो आपका डेली टाइम फ्रेम में क्या था, एक सेल पैटर्न था, तो हमें उसका इंतजार था कि कब ये रिवर्स करेगा तो वहां पे हमें बेचना है, क्योंकि बेच करके आपको ज्यादा मुनाफा आ सकता था। और वही हुआ, आपको हम दिखाते हैं किस तरीके से हंड्रेड पॉइंट दोस्तों हमने सेल करके क्या हुआ Nifty में बनाया, ठीक है। यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं एक क्या था, ये रेजिस्टेंस था यहाँ पे, ये देखिए ये क्या होता है, ये रेजिस्टेंस का काम किया। और यहाँ से आप देख सकते हैं एक इसने पंद्रह टाइम फ्रेम पे यहाँ पे एक सेल का बनाया था, ठीक है। थोड़ा सा चार्ट को जूम आउट कर देते हैं, मे बहुत लोगों को दिक्कत हो रहा होगा। अब ये देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा और जूम आउट कर देते हैं, थोड़ा सा प्रीवियस डेटा नहीं दिख रहा है दोस्तों। ये जो एरिया है ना आपका, ये एरिया यहाँ पे हमने क्या बताया था कि 17,800 के पास में यदि कोई सेल पैटर्न बनता तो आपको बेच के चलना है, बट हुआ क्या, सेल पैटर्न नहीं बना। आप देख लो ना यहाँ पे, ये देखो, ये ये देखो, ये देखो, ये देखो, कहीं नहीं बनाया। यहाँ पे भी क्या है, पिक्चर परफेक्ट नहीं था। एक यहाँ पे पैटर्न बना बट एग्जीक्यूशन नहीं हुआ, एग्जीक्यूशन नहीं हुआ और एग्जीक्यूशन होने के बाद ही लेना था। अब दोस्तों गया ये नेक्स्ट रेजिस्टेंस, यहाँ पे नेक्स्ट रेजिस्टेंस जोन में, और यहाँ पे आपको दिखाते थोड़ा सा चार्ट मिनिमाइज करेंगे Support Resistance दिखाने में, ठीक है। बार बार कहते हैं कि Support Resistance क्या है दोस्तों, ट्रेडिंग का बैकबोन है, बैकबोन, ठीक है। ये जितना स्ट्रांग रहेगा उतना ज्यादा आपका ट्रेड बढ़िया होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों ये जो हाई लगाया था यहाँ पे आप देखो सत्रह हजार नौ सौ उन्नीस का, मीन्स कि सत्रह हजार ये पूरा रेजिस्टेंस एरिया था, ये देख रहे हैं ना आप, कंप्लीट रेजिस्टेंस जोन था, ठीक है। यहाँ से कभी भी रिवर्सल हो सकती थी। अब हुआ क्या, फिर थोड़ा सा जूम आउट करते हैं और आपको दिखाते हैं कंप्लीट। यहाँ पे देख सकते हैं आप दोस्तों, यहाँ पे देखो आप फिफ्टीन के टाइम फ्रेम पे इसने क्या किया, एक रिवर्सल दे दिया। ये देखो आप यहाँ पे कंप्लीट, ठीक है। तो कहते हैं बियरिश इनगल्फिंग पैटर्न। यहाँ पे दोस्तों इसने दे दिया, थोड़ा सा यहाँ पे कंसोलिडेशन का हमें कंसोलिडेशन दिखा और यहाँ पे एक पैटर्न बनाया। और ऐसे भी आप इसको Support Resistance भी कह सकते हैं, आप इसी को पैटर्न मान सकते हैं। देखो यहाँ पे, यहाँ दोस्तों इसका जो हाई था, यहाँ पे देखो हाई कितना था, सेवनटीन नाइन नाइनटीन और यहाँ दोस्तों एटीन। ये ये आपका पैटर्न यहीं पे था, ये आप देख सकते हैं। और जैसे ही लो ब्रेक हुआ दोस्तों यहाँ से बहुत ही बढ़िया गिरावट देखने को मिला। और हमने यहीं पे मैसेज किया एग्जैक्टली यहाँ पे जब आपका 17,000 जैसे ही ये नाइन सिक्स नाइनटीन से बैक हुआ दोस्तों, हमने 17,900 के पास में मैसेज किया कि यहाँ से एक सेल साइड का अच्छा ट्रेड बन सकता है। और यहाँ से दोस्तों सौ पॉइंट गारंटी था, सौ पॉइंट का, ठीक है। पहला सपोर्ट क्या था, पहला हमारा प्रॉफिट बुकिंग जोन ये था यहाँ पे, क्योंकि ये फिर सपोर्ट की तरह काम किया। ये आप देख सकते हैं फर्स्ट टाइम क्या यहीं से बैक हो गया। और सेकेंड टाइम में हमने ये भी मैसेज किया था कि यदि सेवनटीन थाउजेंड मतलब seventeen thousand eight hundred fifty break किया तो एट हंड्रेड आ सकता है। तो आप देख सकते हैं इसने जो लो लगाया यहाँ पे 17,780 का, तो ये क्या था, ये सेफ साइड का ट्रेड था जो सेकेंड हाफ में हमें देखने को मिला। ये दोस्तों 100 पॉइंट का पूरा सेफ ट्रेड था, तो बहुत अच्छा लगा आज बाय करके भी अच्छा मुनाफा आया और सेल करके भी आया।
अब क्वेश्चन ये है कि कल के लिए Nifty में हमें क्या करना है, ठीक है, कल के लिए हमारी strategy क्या रहेगी। अब जैसा कि आपको क्या बोले थे कि आपका Nifty में यहाँ पे क्या एक दोस्तों यहाँ पे पैटर्न बना हुआ है, इसको क्या कहते हैं, डार्क क्लाउड कवर पैटर्न कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा रिट्रेसमेंट पे चला गया, सब चीज हो गया। कल के लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट लेवल आपका कौन सा हो गया, 17,800। आज इसने क्लोजिंग कहाँ पे दिया है, 17,816 रुपए पे क्लोजिंग दिया है। कल यदि Nifty 17,800 के नीचे ट्रेड करवाएगा तो फर्दर ये दोस्तों एक डायरेक्शन आपको बहुत ही बढ़िया मिल सकता है 17,650 के आसपास तक, यहाँ तक इसकी गिरावट हो सकती है, ठीक है। मतलब बीच में क्या हुआ, बीच में जो सपोर्ट जैसे सत्रह सात सौ पहला सपोर्ट होगा, फिर क्या होगा, ऐसे सपोर्ट होता है स्लोली नीचे आते जाएगा सपोर्ट, ठीक है। तो आपका यदि ये ब्रेक हुआ तो ये हो सकता है सत्रह हजार सात सौ या छह सौ पचास का लेवल दिखा सकता है। दूसरी इंट्राडे के हम बता रहे हैं पोजिशनल, तो दोस्तों ये यदि आ गया ना कंप्लीट इसके अकॉर्डिंग तो फिर ये आपका सेवनटीन थाउजेंड और सिक्सटीन थाउजेंड एट हंड्रेड तक आ सकती है, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, कल के लिए इंपॉर्टेंट ये है, और यदि सत्रह हजार आठ सौ को ब्रेक नहीं किया तो यहाँ से फिर क्या हो, एक कल बाई साइड का ऊपर का ट्रेड होगा एकदम। तो सत्रह हजार आठ सौ कल के लिए बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट आप कह सकते हैं। आज रेजिस्टेंस था ये, तो अब क्या ये सपोर्ट बन गया, बार बार कहते हैं ना। यहाँ देखिए जो पहले क्या था दोस्तों, ये रेजिस्टेंस था, ये आपका क्या था, ये रेजिस्टेंस एरिया था ये वाला, ठीक है। अब ये क्या हो गया सपोर्ट में, थोड़ा सा इसको स्मॉल टाइम फ्रेम पे दिखा देते हैं, यहाँ पे ले चलते हैं आपको। पहले यहाँ पे देख सकते हैं ये क्या था आपका, ये कंप्लीट यहाँ से दोस्तों क्या था, रेजिस्टेंस एरिया था। जब नीचे से ऊपर जा रहा था तो रेजिस्टेंस था, ठीक है। अब क्या हुआ, ये आपका ऊपर जब नीचे है तो ये आपका सपोर्ट बन गया सत्रह हजार आठ सौ, ठीक है। कल यदि ट्रेड इसके ऊपर करवाता है तो ऊपर जाएगा, नहीं तो दोस्तों यहाँ से फिर से गिरावट, पहले तो ये गैप फिल करेगा, यहाँ पे देख सकते हैं सत्रह हजार सात सौ वाला लेवल है, ये गैप फिल करेगा। फर्दर जब इसको ब्रेक करेगा तो आपका ये नीचे फिर से आएगा। तो आप सत्तर हजार आठ सौ लेवल को याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों चलते हैं Bank Nifty की चार्ट पर, यहाँ पे देखते हैं। ठीक है, Bank Nifty में भी हमने कल क्या दिखाया था आपको कि इसमें भी क्या था, एक रेंज में इसने ट्रेड करवाया, और साथ में दोस्तों हमने बताया था कि यहाँ पे एक क्या था, बाई पैटर्न भी था, आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या था, एक ये ये दोस्तों एक Bullish Engulfing पैटर्न था यहाँ पे, और ये बहुत बढ़िया ट्रेंड लाइन भी था यहाँ पे। कल हमने सब चीज बहुत ही क्लियरली आपको समझा दिया था। आज हुआ क्या, और दूसरी बात, आज मॉर्निंग जब मार्केट ओपन हुआ तो हमने सबसे पहले मैसेज क्या किया, क्या किया था दोस्तों कि open low same in bank Nifty means gap थोड़ी लग चुका है, तो इसका डायरेक्शन आज पॉजिटिव हंड्रेड परसेंट था, ठीक है। तो यहाँ पे बाई का ही ट्रेड था मॉर्निंग के टाइम में। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, ये दोस्तों ओपन कहाँ हुआ, देखो मैटर क्या करता है ना, ये ओपन कहाँ हुआ, देखिए यहाँ पे क्या था, ये सत्रह हजार दो सौ, sorry sorry extremely sorry, forty one thousand दोस्तों यहाँ पे देखिएगा 41,000 मतलब 170 से 41,200 ये क्या था आपका रेजिस्टेंस था। आप देखो ना बार बार यहाँ से गया नीचे आया, फिर यहाँ गया, फिर यहाँ से नीचे आया। दोस्तों ये जो लेवल था ये क्या था, ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन था, ठीक है। हुआ क्या, आज इसके ऊपर आपका मार्केट ओपन हुआ और ओपन होने के बाद शायद आपको याद नहीं होगा तो बता दूं, यहाँ पे जो गैप थ्री लगा था दोस्तों वो था ब्रेकअवे गैप, ठीक है, जो हमेशा Support Resistance के ऊपर में बनता है, ठीक है। तो वही आज गैप था और यहाँ पे बहुत अच्छा ऊपर हमें अपसाइड देखने को मिला था। ये तो फिक्स था कि रेजिस्टेंस के ऊपर में ये ओपन हुआ है तो यहाँ से डायरेक्टली 300 पॉइंट का दोस्तों गारंटीड था। तो हमने इसलिए मॉर्निंग के टाइम में जो बाय वाले को जो बुक करवाया कहाँ पे seventy forty one thousand five hundred के पास में, ठीक है। और यहाँ क्योंकि ये भी आपका फिर सप्लाई जोन था, ये था रेजिस्टेंस एरिया, ठीक है, बट इसको थोड़ा सा ये क्रॉस करके थोड़ा सा ऊपर गया और यहाँ से फिर गिरावट देखने को मिला हमें। तो क्या हुआ, इस तरीके से हमें दो मूवमेंट देखने को मिला, एक अपसाइड का भी और एक डाउन साइड का भी। तो दोनों तरफ से बहुत ही अच्छा मुनाफा देखने को मिला। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है। देखिए Bank Nifty में क्या आपका यहाँ पे ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हुआ था, यहाँ पे आपका कोई भी ट्रेड दोस्तों एग्जीक्यूट बिल्कुल भी नहीं हुआ था। तो अब कल के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल क्या था, पहले आपका ये 41,200 के पास में ये था आपका क्या था, मेजर रेजिस्टेंस था। क्या दोस्तों क्या हुआ, आपका 41,500 बना। अब कल के लिए 41,500 बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका कह सकते हैं रेजिस्टेंस या सपोर्ट, ठीक है। तो 41,500 के ऊपर यदि ये सस्टेन करता है तो एक अपसाइड आपको देखने को मिलेगा, और यदि इसके नीचे ट्रेड करवाएगा तो फिर एक Bank Nifty में दोस्तों क्या एक गिरावट देखने को मिल सकता है। और यहाँ से 41,500 से जो पहला दिखेगा दोस्तों आपका प्रॉफिट बुकिंग कहाँ होगा, 41,200 के पास में, because जो पहले रेजिस्टेंस था वो अब की बार क्या बनेगा, सपोर्ट बनेगा। तो जब 41,200 के पास में आएगा तो आप एक प्रॉफिट बुक कर सकते हैं सेल साइड के ट्रेड में। और यदि 41,500 के ऊपर ट्रेड करवाएगा तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, एक छोटा सेक्शन के साथ में आप इसमें बाय साइड का ट्रेड भी ले सकते हैं। तो जो भी होगा जैसा भी होगा आपको लाइव मार्केट में फिर से दोस्तों क्या करेंगे, अपडेट कर देंगे। इस अपडेट के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले जो टेलीग्राम चैनल उसको ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों यहाँ पे दिखाते हैं पब्लिक टेलीग्राम चैनल है। दोस्तों बहुत सारा चार्ट ऐसा होता है, मतलब बहुत सारा और भी स्टॉक होता है जो हम आपको यहाँ पे नहीं बता पाते हैं क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसा आज दिन में हमने डॉक्टर लाल पैथ लैब का दिया था, इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं एस सी एल टी का था, ओपन लोसियम था, नौकरी का था, बहुत सारा चार्ट, ठीक है। तो सब में बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए, यहाँ दोस्तों देख सकते हैं टेक महिंद्रा है, एस सी एल टी टेक का है, आप देखिए इसका दोस्तों यहाँ पे Bank Nifty का है, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हैं बहुत सारा चार्ट बालकृष्ण का है, Nifty पंद्रह मिनट का है, बहुत सारा दोस्तों आपको देखने को मिलेगा। देखिए लाल पैथ लैब हमने बताया था। तो इस तरह से क्या होगा ना, यहाँ पे आपका मतलब क्या होगा, लर्निंग अर्निंग दोनों फ्री ऑफ कॉस्ट में होगा, ठीक है। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं या दोस्तों देख सकते हैं पूरा फुल टाइम आपको चार्ट जाते रहता है मार्केट का अपडेट। और ये कुछ पीएल हैं जो हमारे स्टूडेंट के हैं, आप देख सकते हैं। Nifty दोस्तों देखो मेरे आ, मेरे जो स्टूडेंट कितने होशियार हैं दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पे कॉल सेल करके पैसे कमाते हैं, फोर्टीन थाउजेंड का प्रॉफिट है, आप देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों और भी दिखा देते हैं, फिर आगे आपको बताएंगे, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, देख सकते हैं, देखते चलिए आप लोग, ठीक है, ये कुछ ही है। और दोस्तों यहाँ पे एक चैनल है लर्न इन लाइव मार्केट करके, ठीक है, ये अभी जस्ट हमने स्टार्ट किया है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को क्या होता है ना कि बहुत सारे लोगों को होता है कि पहले थोड़ा सा ये देख लेते हैं कैसे क्या है, उसके बाद मतलब फुल क्लास लेंगे जो भी है। तो लाइव मार्केट में ना ये सीखने का एक मौका है दोस्तों। इसमें बहुत ही छोटा सा सब्सक्रिप्शन फी है, थ्री नाइन्टी नाइन का है। तो किन्हीं को भी यदि लगता है तो उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, जिनको भी ज्वाइन करना होगा बता दीजिएगा, पर्सनल मैसेज कर सकते हैं, ठीक है, इसके लिए। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कल के लिए कुछ स्टॉक। तो सबसे पहले बात करेंगे, जैसा कि थोड़ा सा Nifty में लग रहा है डाउन साइड का। अच्छा दोस्तों एक स्टॉक तो याद होगा आप लोगों को, आईसीआईसीआई बैंक का। हमने एक video बनाया था इसके ऊपर में, मतलब फ्यूचर के ट्रेड में अनलिमिटेड लॉस, फ्यूचर के ट्रेड में जो अनलिमिटेड लॉस होता है उससे कैसे बचा जा सकता है, उसमें कैसे लिमिटेड नुकसान ही होगा आपका, ठीक है, जो था आईसीआईसीआई बैंक। और शायद आपको ये भी याद याद होगा कि हमने जो लेवल दिया था सेल का वो क्या था दोस्तों, नाइन हंड्रेड ट्वेंटी, नौ सौ बीस रुपए के आसपास हमने बोला था बेचने के लिए। अब आप देखो आपको यकीन हो जाएगा दोस्तों, ऐसे ही नहीं बताते हैं कुछ भी, ठीक है। चलते हैं आईसीआईसीआई बैंक के चार्ट पर, और यहाँ पे आप देखो जब आपका आईसीआईसीआई बैंक किस लेवल पे था दोस्तों, उस टाइम में यहीं पे था, एट दैट टाइम हमने video में बताया था आपको। तो क्या हुआ, यहाँ से आया नीचे, इसको आना क्या है, कहाँ है वन इस टू वन का दोस्तों, इसको आना है एट हंड्रेड सेवेंटी फाइव के आसपास में, एट सेवेंटी फाइव से एट एट्टी के आसपास में। बट हुआ कि इसने एट नाइन्टी फाइव से एट नाइन्टी फाइव का लो लगा और यहीं से ऊपर चला गया। हमने आपको बोला था कि नाइन ट्वेंटी अब जाएगा तो आप इसको बेच सकते हैं, और जब फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे कोई रिवर्सल देगा देन आपको ले चलते हैं इस चार्ट पे और आपको दिखाते हैं। दोस्तों इतना बढ़िया हमने हेजिंग का आपको बताया था ना, एक लॉट फ्यूचर में सिर्फ सात से आठ रुपए का नुकसान था और प्रॉफिट था थर्टी रुपीज, थर्टी या फोर्टी पॉइंट को जैसे प्रॉफिट था, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो आज ये आ गया, आप देख सकते हैं यहाँ पे आने के बाद इसने क्या किया, रिवर्सल भी दिया और बहुत बढ़िया दोस्तों सेल में इंट्राडे में भी हो गया। इंट्राडे में हमेशा क्या होता है, छोटा प्रॉफिट लिया जाता है, सपोर्ट के पास में निकलना होता है। तो हमने दोस्तों क्या किया, मेरे स्टूडेंट को हमने यहीं पे स्टूडेंट को बुक करवा दिया नाइन फिफ्टीन के पास में, ठीक है। और पोजिशनली इसका मतलब पोजिशनली ये होल्ड हो गया है, ठीक है। तो टेक्निकल, थोड़ा सा टेक्निकल को सीखिए और अच्छे से और टेक्निकली ट्रेड कीजिए, पैसे कमाइएगा। video डेली देखिए, नोट डाउन कीजिए, डाउट है दोस्तों कमेंट बॉक्स में पूछिए, पैसे डेली कमाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अभी भी आपका आईसीआईसीआई बैंक क्या है, सेलिंग में है, आप इसको बेच करके चल सकते हैं। चलिए इसका अलावा कुछ स्टॉक है दोस्तों, एसबीआई की बात करेंगे, कुछ थोड़ा सा मेरे को अच्छा ये दिखा है इसलिए बात करना चाहेंगे। यहाँ पे देखिए एसबीआई में क्या है ओवरऑल दोस्तों, यहाँ पे एक इवनिंग स्टार पैटर्न है। ये क्या है, इवनिंग स्टार पैटर्न है यहाँ पे, ठीक है, एग्जीक्यूट हो चुका है। अब यहाँ पे ले चलते हैं आपको इसके फोर एच के चार्ट पे। यहाँ पे देखिए आज क्या हुआ, ड्यू टू मार्केट आज ऊपर था तो क्या हुआ, ये भी ऊपर गया, ऊपर गया। हमेशा देखो एक बात आप लोग याद रखना कि मार्केट में आपको बाय और सेल दोनों के स्टॉक होने चाहिए, ठीक है, कुछ बाय के भी कुछ सेल के भी। यदि मार्केट पॉजिटिव है तो हमें बाय के स्टॉक में ट्रेड करना चाहिए। जैसे हमने आज एमजीएल हो गया, डाबर हो गया दोस्तों, बहुत डॉक्टर रेड्डी हो गया, टेक महिंद्रा था, टी एस मतलब टीसीएस था, एसएलटी, बहुत सारे स्टॉक था जिसमें हमने क्या किया, बाय करके ट्रेड किया। बट जब मार्केट ऊपर गया तो हमारे पास में सेल साइड के भी स्टॉक थे, जैसे कि एसबीआई हो गया या दोस्तों आईसीआईसीआई बैंक हो गया। इसके अलावा और भी कुछ स्टॉक था जिसमें कि सेल करके एमएम फाइनेंस था जिसमें हमने सेल करके मुनाफा कमाया, ठीक है। तो आपके पास तो दोनों स्टॉक होने चाहिए। अब यहाँ पे दिखाते हैं आपको, तो हुआ क्या, ड्यू टू मार्केट ऊपर था तो ये भी ऊपर गया। बहुत अच्छा दोस्तों बेचने का मौका है। कल यदि ये इसको ब्रेक करता है, आप देख सकते हैं इसको दोस्तों लो है, कितने का लो है, 572.85 का, मोटा मोटी मान के चलो आप 572.85। यदि ये लो ब्रेक करता है तो आप इसको सेल करके चल सकते हैं। और जो दोस्तों एसएल होगा आप इसी के आप इसका एसएल एसएल मत लो, ठीक है, आप इसी का एसएल लेकर पोजिशनल सेल यहाँ से कर सकते हैं। और दोस्तों एसबीआई का जो पोजिशनल टारगेट दे रखे हैं वो आपका 545 के आसपास का, ठीक है, 545 से 550 का, बिल्कुल आप इसके लिए पे इसको रख सकते हैं। यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम पे भी है, ठीक है, याद रखिए कल जो लेवल दिया वहां पे। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे आपको एक और स्टॉक है एमएम फाइनेंस की। दोस्तों यहाँ पे दिखाते हैं आपको, ये भी क्या आपका रिट्रेसमेंट पे है, ठीक है। आईसीआईसीआई बैंक को भी डायरेक्ट रखिए कल के लिए। यहाँ देखिएगा क्या है, पिक्चर परफेक्ट Shooting Star है, रिट्रेसमेंट में जा चुका है, ठीक है। हो सकता है ये आपको ना 215 के आसपास का लेवल दिखा सकता है, तो कल के लिए इसे भी आप रडार पे रख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे कुछ स्टॉक में थोड़ा बाय पैटर्न बना हुआ देख लेते हैं। एक आपको यहाँ पे यूपीएल में, ठीक है, थोड़ा सा यूपीएल का चार्ट देख लेते हैं। तो बोले ना बाय सेल दोनों के होने चाहिए, ठीक है, जैसा मौका मिलेगा वैसा काम हमें करना है। आप देखिएगा यूपीएल में दोस्तों क्या है, एक Morning Star पैटर्न है डेली के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे क्या है, Morning Star पैटर्न है, तो यदि कल एग्जीक्यूशन होता है, ठीक है दोस्तों, एग्जीक्यूशन होता है तो आप इसको बाय कर सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा ये जो लेवल है आपका 723.60 मतलब 724 के ऊपर में, या फिर यहाँ पे H4 पे देखिएगा बाय है, यदि मार्केट नीचे आता है, आपको बता दे रहे हैं ये दोस्तों क्या होगा, ये नीचे आएगा, मीन्स कि मॉर्निंग में भी थोड़ा गिरावट देखने को मिले और रिट्रेसमेंट पे ये मिले ना आपको, रिट्रेसमेंट मतलब इस लेवल पे आपको बता दे रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे 710, 705 से सात, मतलब 705 से 710 के आसपास में, ठीक है, इस लेवल पे मिले तो आप इसको बाय करके चल सकते हैं, क्योंकि ये फिर क्या होगा, अकॉर्डिंग टू फोर एच चार्ट ये आपको रिट्रेसमेंट पे मिल सकता है, तो आप इसको भी रात पर कल के लिए रख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक और स्टॉक है पीवीआर, ठीक है, इसमें पैटर्न था बट आज रिट्रेसमेंट में थोड़ा आया हुआ है और कुछ सपोर्ट भी है, तो आप मतलब स्मॉलर, ये नहीं कि बहुत लंबा होल्ड नहीं करना है, क्योंकि ओवरऑल ट्रेंड इसका डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो चुका है। मंथली की हम बात करेंगे तो आप देख सकते हैं डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो गया, तो छोटा किन्हीं को लेना होगा तो कर सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं, ठीक है। ये भी आपका अभी रिट्रेसमेंट पे है तो इसको आप इंट्राडे के लिए बाई करके चल सकते हैं। हो सकता है एक दोस्तों इसमें उछाल आपको वही अठारह सौ के आसपास तक का ये दिखा सकता है, ठीक है। तो कल दो स्टॉक पीवीआर हो गया, यूपीएल दो बाई के लिए और दोस्तों जो भी था आपका सेल करने के लिए। सेल में ज़्यादा स्टॉक है क्योंकि ओवरऑल आपका Nifty भी सेल साइड में है, बट कल का जो लेवल हमने बताया है इस लेवल को आप याद रखना। Nifty के लिए मेन हो गया आपका कितना कि दोस्तों सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड और Bank Nifty के लिए हो गया आपका forty one thousand five hundred, दो लेवल हो गया, ठीक है। जैसा मार्केट डायरेक्शन है वैसा आपको काम करना है। दोस्तों अब आपको बताएंगे कि यदि आप चाहते हैं इस तरह का Technical Analysis सीखना और खुद से ट्रेड करना जैसे मेरे स्टूडेंट करते हैं, आपको दिखाते हैं दोस्तों होल डे आपको क्या होता है चैट होते रहता है। देखिए कैसे मेरे स्टूडेंट सीखते हैं लाइव मार्केट, वो भी आपको एक बार दिखा देते हैं दोस्तों। यहाँ पे देखिएगा, ये देखिए होल डे यहाँ पे क्या होता है ना, चैटिंग होते रहता है और ये लाइव मार्केट मेरा सिखाने का तरीका है। देखिए स्टूडेंट खुद कमा रहे पैसे, ठीक है दोस्तों। आप देखिए होल डे यहाँ पे चैट होते रहता है, होल डे, ठीक है, होल डे चैट होगा, ओपन है। देखिए स्टूडेंट का दोस्तों यहाँ पे देखिए आता है, ठीक है, सारा चीज आपको आते रहेगा, तो ये आपको मिलेगा, आप ऐसे ट्रेड कर सकते हैं। दोस्तों यदि आप चाहते हैं इस तरीके से जिस तरह मेरे स्टूडेंट पैसे कमा रहे हैं, यदि आप भी चाहते हैं ऐसे ही पैसे कमाना सेल्फ डिपेंडेंट हो करके, तो इसलिए आप चाहे तो मेरा ऑनलाइन क्लास दोस्तों ज्वाइन कर सकते हैं। टेक्निकल चार्ट डॉट इन नाम से वेबसाइट है, विजिट कर सकते हैं दोस्तों। कोर्स पे जाएंगे तो वो डिटेल मिल जाएगा। फी है eight triple nine only, one time payment है, life time live market support है। मीन्स कि आपने एक बार रजिस्ट्रेशन करवा लिया तो आप दोस्तों होल्ड मतलब इसको ये दोस्तों आपको परमानेंट इसका मेंबरशिप मिल जाएगा, ठीक है। साथ में आपको क्या होगा, जो क्लास है उसका भी एक्सेस लाइफ टाइम मिलने वाला है, क्योंकि उसमें क्या होता है एक बार आप नहीं सीख पाए तो आप दोबारा मतलब सेकेंड टाइम क्लास है उस टाइम में भी कर सकते हैं, थर्ड टाइम हुआ तो बिल्कुल आप कर सकते हैं, कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। और आपको मिलेगा प्राइवेट टेलीग्राम चैनल का एक्सेस लाइफ टाइम के लिए, देख सकते हैं Binita Bharti Chart Analysis नाम से मेरा दोस्तों प्राइवेट चैनल है। दोस्तों आशा करते हैं आप लोग को आज का video पसंद आएगा और video से बहुत काफ़ी कुछ सीखने को मिला भी होगा। तो आप लोग क्या करेंगे, video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कल फिर मिलते हैं नया video के साथ। धन्यवाद।